Hello viewers, welcome to my YouTube channel Literature with Amina. उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। सो आज की वीडियो में हम डिस्कस करेंगे एक कंटेम्प्रेरी पीरियड का बहुत ही famous novel Klara and the Sun, जो इस सदी के ब्रिटिश राइटर Kazuo Ishiguro ने लिखा और व्यूअर्स ये नोबेल प्राइज़ विनर राइटर हैं। ये नावल पब्लिश हुआ मार्च 2021 में और इसका जॉनरा है sciencefiction. इसकी सेटिंग रखी गई फ्यूचर में यूएस के एक अनस्पेसिफाइड सिटी में, चूँकि ये एक फ्यूचरिस्टिक नावल है जिसमें इशिगुरो आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस को बयान करते हैं कि किस तरह मुस्तकबिल में बच्चे आर्टिफिशियल फ्रेंड्स बनाते हैं और फर्स्ट पर्सन इसका पॉइंट ऑफ व्यू है। तो चलिए व्यूअर्स इसको प्रॉपर स्टार्ट करते हैं। Klara जो कि इस नावल की प्रोटैगोनिस्ट और नरेटर है, यानी नावल की सारी कहानी Klara ही बताती है। ये एक आर्टिफिशियल फ्रेंड यानी एएफ है, जिसका मतलब है कि वो एक ख़ास किस्म की फ़ीमेल रोबोट है जो सन से चार्ज अप होती है, यानी सूरज की रोशनी से एनर्जी हासिल करती है। एक स्टोर में डिस्प्ले की गई है जिसे बच्चों और टीनेजर्स की हेल्प के लिए या उनकी लोनलीनेस को दूर करने के लिए बेचा जाता है। और इस स्टोर को एक खातून चलाती है जिसे Klara मैनेजर कहती है, जो खिड़की के पास इन रोबोट्स की जगह वगैरह भी चेंज करती रहती है। Klara के साथ कुछ और एएफ्स भी हैं, जिनमें रोज़ा, ये भी फीमेल आर्टिफिशियल फ्रेंड है जो Klara के बिल्कुल साथ वाली जगह पे है। ये दोनों खिड़की के साथ हैं। खिड़की से आने वाली रोशनी को एब्जॉर्ब करती हैं जो इन्हें एनर्जी देती है, और उसके साथ साथ ये खिड़की से बाहर लोगों को ऑब्ज़र्व भी करती हैं, ख़ासकर गली में जाते हुए उन बच्चों को जो खिड़की के पास रुक कर के Klara को देखते हैं और फिर कभी एंग्री नज़र आते हैं और कभी बहुत सैड। एक दिन Klara मैनेजर से पूछती है कि ये बच्चे इतने सैड क्यों नज़र आते हैं, तो मैनेजर पहले तो Klara से कहती है कि वो बहुत ज़्यादा नोटिस करती है और एक अच्छी ऑब्जर्वर है। फिर बच्चों के बारे में बताती है कि वो इसलिए सैड नज़र आते हैं क्योंकि उनमें बहुत से बच्चों का ख्वाब है कि वो Klara जैसी एएफ को ख़रीदें, लेकिन वो अफोर्ड नहीं करते। अब कुछ टाइम गुजरता है, खिड़की के पास Klara और रोज़ा की चौथी सुबह होती है कि एक दुबली पतली चौदह साल की लड़की जोजी इस विंडो के पास आती है और Klara से बातें करने लगती है और वो प्रॉमिस करती है कि वो जल्द ही Klara को ख़रीद लेगी। Klara चाहती थी कि वो एक अच्छी और इफ़ेक्टिव एएफ बनने के लिए सारी स्किल्स सीखे। अब टाइम गुजरता है, Klara और रोज़ा का उस विंडो के पास दूसरा वीक शुरू हो जाता है। तो जोजी इस स्टोर आती है अपनी मदर के साथ और कहती है कि Klara ही वो आर्टिफिशियल फ्रेंड है जिसे वो ख़रीदना चाहती है, और Klara से पूछती है अगर वो उसके साथ उसके घर जाना चाहे। और एडवांस में Klara को बताती है कि समटाइम्स वो लोनली फील करती है और बीमार भी रहती है, लेकिन Klara हाँ में सर हिलाती है और कहती है कि वो उसकी मदद करेगी और उसके घर भी जाने को रेडी है। सो जोजी उससे वादा करके जाती है कि वो अगले दिन आएगी, लेकिन वो नहीं आ पाती। और जब अगले दिन जोजी नहीं आ पाती तो मैनेजर Klara को विंडो के आगे से हटा देती है और उसकी पुरानी जगह पे उसे शिफ्ट कर देती है। लेकिन Klara अब भी विंडो देख सकती थी और अब वो विंडो से बाहर कूटिंग्स मशीन देखती है। ये तामीराती गाड़ी होती है जो पोल्यूशन फैलाती है और सूरज की रोशनी को ब्लॉक करती है।
व्यूअर्स, अब यूँ होता है कि स्टोर में न्यू बी थ्री मॉडल्स आ जाते हैं और Klara और रोज़ा को एक साइड पे लगा दिया जाता है ताकि उन बी थ्रीज़ के लिए जगह बनाई जा सके। फिर एक दिन यूँ होता है कि एक माँ और बेटा आते हैं और रोज़ा को ख़रीद कर ले जाते हैं। अब Klara अपने मॉडल्स के रोबोट में से आखिरी थी। एक बार Klara विंडो से बाहर बैगर मैन देखती है जो ज़मीन पर पड़ा होता है और बिल्कुल भी हरकत नहीं कर रहा होता। ऐसा लगता है कि वो मर गया है। लेकिन अगली सुबह जब सूरज निकलता है तो वो दोबारा ज़िंदा हो जाता है। ऐसा देखकर Klara को यकीन होता है कि सन ही इंसानों को हील और नरिश करने की सलाहियत रखता है। फिर एक दिन जोजी अपनी मदर के साथ आती है और Klara को ख़रीद लेती है और वो बताती है कि वो बीमार थी और अपनी क्रोनिक इलनेस की वजह से जल्दी नहीं आ सकी थी। अब Klara स्टोर छोड़ चुकी थी और जोजी के साथ उसके घर रह रही थी। जोजी का घर रूरल एरिया में था, लेकिन Klara यहाँ बहुत खुश थी और जोजी को समझ रही थी कि कैसे वो एक अच्छी आर्टिफिशियल फ्रेंड बने। जोजी की लाइफ में सबसे अहम लोगों में एक रिक है जो कि उसका बेस्ट फ्रेंड है और उसका हमसाया भी। रिक को इंजीनियरिंग का बहुत शौक़ है और वो और जोजी अपनी बाकी की ज़िंदगी एक साथ गुजारने का प्लान करते हैं, लेकिन इस प्लान के पूरा होने में एक रुकावट थी कि जोजी लिफ्ट लिफ्टेड थी लेकिन रिक लिफ्टेड नहीं था। लिफ्टिंग एक ऐसा प्रोसेस है जो बच्चों को फ्यूचर के लिए बेहतर तौर पर तैयार करता है, उन्हें स्मार्ट और इंटेलिजेंट बनाता है, लेकिन इसके बहुत ख़तरनाक और डेडली साइड इफ़ेक्ट्स भी होते हैं। और लिफ्टिंग ही जोजी की क्रॉनिक इलनेस की वजह थी, लेकिन ज़्यादातर कॉलेजेस लिफ्टेड बच्चों को ही एक्सेप्ट करते थे। चूँकि रिक लिफ्टेड नहीं है तो मोस्टली कॉलेजेस उसको एक्सेप्ट नहीं करेंगे, इसलिए जब जोजी कॉलेज जाएगी तो उन दोनों को अलग होना पड़ेगा। Klara अपनी नई फैमिली के साथ बहुत ज़्यादा वक्त गुजारती है तो मदर Klara से कहती है कि वो जोजी के बारे में ज़्यादा से ज़्यादा सीखे और कभी-कभी जोजी की नकल उतारे, यानी उसे इमिटेट भी किया करे। एक बार जोजी Klara को अपनी फैमिली की पिक्चर्स दिखा रही होती है और इनमें साल भी होती है, तो Klara के पूछने पर जोजी बताती है कि साल उसकी बहन है जिसकी बहुत अरसा पहले डेथ हो चुकी है और एक बीमारी की वजह से जो जोजी की बीमारी से थोड़ी डिफरेंट थी। इसलिए मदर Klara से कहती है कि वो ज़्यादा से ज़्यादा जोजी की तरह बिहेव करे क्योंकि अब वो अपनी दूसरी बेटी को खोने से डरती थी। Klara भी जोजी के लिए फ़िक्रमंद रहती है और वो सन से जोजी को बेहतर होने में मदद करने के लिए पुकारती है क्योंकि Klara को याद है कि सन ने किस तरह से बैगर मैन की मदद की थी, उसको हील किया था और वो उठ गया था। इसलिए वो रिक की मदद से मिस्टर मैकबन्स बार्न जाती है जो जोजी के घर के बिल्कुल पीछे है और जोजी की विंडो से ऐसे लगता है ये उस जगह पर वाक़ है जहां सन आसमान में गुरूब होता है। सो रिक की इंस्ट्रक्शंस को फॉलो करते हुए वो बार्न पहुंच जाती है बिल्कुल सनसेट से पहले के टाइम। Klara ने सन से वादा किया कि जोजी और रिक में सच्ची मोहब्बत है, वो ट्रू लवर्स हैं और सन की मदद वो डिज़र्व करते हैं। और वो ये भी वादा करती है कि वो सन को खुश करने के लिए कुछ करेगी। सो वो कूटिंग्स मशीन को तबाह करने का सोचती है और इसके लिए वो जोजी के फादर से हेल्प लेती है, इस उम्मीद पर कि अगर वो आलूदगी के इस ज़रिए को ख़त्म कर दें तो सन खुश हो जाएगा। लेकिन Klara ये देखकर मायूस हो जाती है कि जैसे ही वो सिटी से बाहर निकलते हैं उस तबाहशुदा कूटिंग्स मशीन की जगह एक नई बड़ी मशीन ने ले ली है। सो, आहिस्ता आहिस्ता Klara को ये भी मालूम होता है कि जोजी का एक पोर्ट्रेट है जिसे मिस्टर कपाल्डी नामी एक शख्स बना रहा है। सो, एक दिन मदर Klara को बताती है कि जोजी का पोर्ट्रेट तैयार हो चुका है, लिहाजा उनको शहर में मिस्टर कपाल्डी के स्टूडियो पहुंचना है। और वो लोग जब मिस्टर कपाल्डी के यहाँ पहुंचते हैं तो Klara को पता चलता है कि पोर्ट्रेट कोई पेंटिंग नहीं है बल्कि जोजी की बॉडी के तकरीबन ऐन मुताबिक एक एएफ तैयार की गई है। और Klara सोचती है कि उसका मकसद शायद नई जोजी को तरबियत देना है, अगर पुरानी जोजी कभी मर जाए तो नई जोजी ट्रेंड हो। लेकिन जल्द ही Klara को ये बात भी मालूम हो जाती है कि उसे ही जोजी बनने के लिए चुना गया है और उसे कंटिन्यू रखने की कोशिश की गई है, बिल्कुल हकीकी जोजी की तरह अब भी ज़िंदा। लेकिन फादर को इस प्लान पर एतराज़ होता है, वो नहीं मानते और यहाँ तक कि मदर को भी अब इस बारे में शक है कि वो जोजी का नया वर्जन कबूल कर सकेंगी या नहीं। लेकिन Klara हर वो काम करने का इरादा रखती है जो वो कर सकती है ताकि असल जोजी के साथ कभी भी कुछ बुरा ना हो। अब जोजी कुछ दिनों से कमज़ोर पड़ रही है, लेकिन Klara अब भी सन पर भरोसा करती है कि सन जोजी को बिल्कुल ठीक कर देगा। और फिर एक सुबह ऐसी होती है कि Klara की विश पूरी हो जाती है और उसके सन पर यकीन को बज़ाहिर रिवार्ड मिलता है और इस धूप वाली सुबह में जोजी मोजज़ाना तौर पर सेहतयाब होना शुरू हो जाती है। और यहाँ तक कि रिक जो सन के बारे में थोड़ी स्केप्टिकल थिंकिंग रखता है और सन की ताकत में Klara से ज़्यादा शक्की है, बाद में कहता है कि वाकई ऐसे ही लगता है कि जोजी के सेहतयाब होने का ताल्लुक उस धूप वाली सुबह से था। जोजी के सेहतयाब हो जाने के बाद वो Klara और रिक दोनों से अलग होना शुरू कर देती है और अपने एरिए के बाकी लोग जो कॉलेज जा रहे होते हैं उनके साथ वक्त गुजारती है। रिक एक नया फ्रेंड ग्रुप बना लेता है, कुछ अपने प्रोजेक्ट्स में मसरूफ़ हो जाता है और एक यूज्ड कार परचेज़ कर लेता है। अब जोजी कॉलेज जाने से पहले आखिरी बार Klara को अलविदा कहती है। Klara की मेमोरीज़ ब्लर होना शुरू हो जाती हैं, लेकिन वो यकीन रखती है कि वो जब चाहे उन सारी मेमोरीज़ को वापस एक ऑर्डर में रख सकती है। और आखिरकार Klara एक यार्ड में पहुंच जाती है, एक ऐसी जगह जहां बहुत सारे एएफ्स अपनी उम्र के ख़त्म होने पर स्लो फेड के लिए जाते हैं। Klara इस यार्ड में मुतहर्रिक हो जाती है, यानी किसी तरफ मूव नहीं करती। अगरचे बहुत सारे लोग उसे दूसरे एएफ्स के करीब ले जाने की कोशिश करते हैं, लेकिन वो कहती है कि उसे बिल्कुल अकेले रहना है ताकि वो अपनी पुरानी यादों को एक ऑर्डर में कर सके। और फिर एक दिन इस यार्ड में Klara की मुलाकात मैनेजर से होती है, जो कभी-कभी यार्ड के पास इसलिए रुक जाती है कि कमीशन के बाहर मौजूद एएफ्स की जांच पड़ताल कर सके, जो कभी उसने अपने स्टोर पर बेचे थे। Klara मैनेजर को इस वक्त के बारे में बताती है जब सन जोजी पर मेहरबान था और उसे हील करता था, तो मैनेजर कहती है कि वो हमेशा जानती थी कि सन Klara के लिए अच्छा रहेगा। एंड होता है। उम्मीद करती हूँ आपको ये वीडियो अच्छी लगी होगी। Thank you so much for watching.